नमस्कार। आज हम लोग नया chapter BA part two paper third हम लोग शुरू करने जा रहे हैं, जो आपके सिलेबस में दिया हुआ है। वह चैप्टर है India's foreign trade value composition and direction, यानी भारत का विदेशी व्यापार, मूल्य, संरचना और दिशा। छात्रों, आज का विषय बहुत ही रोचक है और इंडियन इकोनॉमिक्स, भारतीय अर्थशास्त्र के पेपर में प्रश्न प्रश्नोत्तर के भी दृष्टिकोण से यह चैप्टर महत्वपूर्ण है। तो थोड़ा सा इंडियन फॉरेन ट्रेड के बारे में हम इस पर प्रकाश डालना चाहेंगे और उसके बाद अकॉर्डिंग टू सिलेबस जो जो आपको पढ़ना है उसके बारे में हम जानकारी प्रदान कराएंगे। चलिए हम इस पर आगे बढ़ते हैं। तो अधिकतर अल्पविकसित देश काफ़ी देर तक औपनिवेशिक शोषण का शिकार रहे हैं, यानी विदेशी विदेशियों का साम्राज्य रहा है। यह शोषण इन पर शासन करने वाले विकसित औद्योगिक देशों ने किया। शोषण का एक मुख्य माध्य माध्यम विदेशी व्यापार था। यही कारण है कि विश्व युद्ध के बाद जब बहुत से अल्पविकसित देश स्वतंत्र हुए तो वे विदेशी व्यापार व विदेशी निवेश को संदेह की नज़रों से देखने लगे।
इसलिए उन्होंने विदेशी व्यापार पर ज़्यादा ध्यान न देकर घरेलू बाजारों की ओर अधिक ध्यान दिया। उनमें से कई देशों ने तो औद्योगिकरण के व्यापक कार्यक्रम बनाए तथा विकसित देशों से विनिर्मित वस्तुएं मंगाने के स्थान पर इन वस्तुओं को अपने देश में ही बड़े पैमाने पर बनाना शुरू किया। इस प्रकार इन देशों ने अंतर्मुखी नीतियों को प्राथमिकता दी। इस प्रकार की नीतियों को आयात प्रतिस्थापन नीति की संज्ञा दी जा सकती है, क्योंकि इनके तहत घरेलू उद्योगों को व्यापक संरक्षण दिया गया। आयातों और विदेशी निवेश पर प्रत्यक्ष नियंत्रण लगाए गए तथा विनिमय दरों को अवास्तविक स्तरों तक ऊंचा रखा गया। यह स्थिति ओवर वैल्यूड एक्सचेंज रेट की स्थिति कहलाती है। जहां तक निर्यात क्षेत्र का संबंध है, उसमें निराशावादी दृष्टिकोण रहा। उदाहरण के लिए स्वतंत्रता के बाद काफ़ी वर्षों तक भारत सरकार के व कुछ अर्थशास्त्री यह तर्क देते रहे कि भारतीय निर्यातों को अंतर्राष्ट्रीय बाजार में गतिहीन व स्थिर मांग का सामना करना पड़ रहा है, इसलिए निर्यात आय को बढ़ा पाना संभव नहीं है। परंतु परिस्थितियां बिल्कुल बदल चुकी है। 1960 के दशक में बहुत से विकासशील देशों ने आयात उदारीकरण की नीति को खुले रूप से अपनाया और काफ़ी सफलता प्राप्त की। इनमें जापान, सिंगापुर, हांगकांग, दक्षिण कोरिया तथा ताइवान शामिल थे।
इन देशों की सफलता से प्रेरित होकर बहुत से अर्थशास्त्रियों और अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं ने आयात उदारीकरण व निर्यात प्रोत्साहन नीतियों का जोरदार समर्थन किया है और इन नीतियों को भारत जैसी अर्थव्यवस्थाओं की समस्याओं के निदान के लिए अत्यंत आवश्यक बताया है। इन सुझावों पर काम करते हुए भारत सरकार ने पिछले कुछ वर्षों में व्यापार उदारीकरण की नीति को अपनाया है तथा आयात नियंत्रणों को काफ़ी कम कर दिया है। उन्नीस सौ इक्यानवे में सरकार ने उदारीकरण की व्यापक नीति घोषित की तथा भारतीय अर्थव्यवस्था को खोलने के लिए उन्नीस सौ इक्यानवे व उसके बाद कई कदम उठाए ताकि उन्नीस सौ पंचानवे में स्थापित विश्व व्यापार संगठन वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के तहत उभर रही नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था के साथ भारतीय अर्थव्यवस्था को जोड़ने में कोई समस्या न आए। छात्रों, इस प्रकार केवल भारत की विदेशी व्यापार की प्रवृत्तियों को अध्ययन करने के लिए आपके सिलेबस में जो दिया हुआ है उसमें विदेशी व्यापार की झुकाव यानी उसका वैल्यू किस रूप में होता है उसको हम चर्चा करेंगे और वह भी हम प्रयास करेंगे योजना काल में निर्यातों का आयात मूल्य, उससे आधारित हम चर्चा करेंगे जो आपकी पॉइंट में दर्शाया गया है। Value of export and imports in the planning period, यानी योजना काल में निर्यात और आयातों का मूल्य, वैल्यू यानी उसका झुकाव।
छात्रों, व्यापार का मुख्य दो ही धुरी, दो ही चक्का होता है, जिससे उसका बेस उस पर निर्भर करता है, वह आयात और निर्यात होता है विदेशी व्यापार का। तब हम इस पर विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। आप जानते हैं कि योजना काल में भारत की विदेशी व्यापार संबंधी आंकड़े अमेरिकी मुद्रा डॉलर के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं। जैसा कि अभी हम सारणी आपके सामने हम लाएंगे, जिसमें स्पष्ट किया गया है, और इस सारणी को आप ध्यान से आप देखेंगे तो योजनाओं के दौरान भारत के निर्यातों व आयातों में काफ़ी वृद्धि हुई है। उन्नीस सौ पचास इक्यानवे में निर्यात एक हज़ार दो सौ सिक्स नाइन मिलियन डॉलर के बराबर थे, जो उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी में बढ़कर eight four eight six million dollar तथा दो हज़ार चौदह पंद्रह में three one zero three five two million dollar हो गए। इसी अवधि में आयात one two seven three million dollar से बढ़कर one five eight six nine million dollar तथा four four eight zero double three million dollar हो गए। यह बात भी ध्यान देने योग्य है कि देश को व्यापार शेष में लगातार भारी घाटा उठाना पड़ा है। वस्तुतः यदि हम भारत के विदेशी व्यापार आंकड़ों का अध्ययन करें तो पाएंगे कि उन्नीस सौ उनसठ से उनसठ से पचास, उनचास पचास से सोलह सत्रह की पूरी अवधि में केवल दो वर्ष ही ऐसे थे जब व्यापार शेष में अधि अधिशेष था।
यह दो वर्ष थे उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर तथा उन्नीस सौ छिहत्तर सतहत्तर, जब भारत को क्रमशः 134 मिलियन डॉलर तथा 77 मिलियन डॉलर का अधिशेष प्राप्त हुआ। बाकी के सभी वर्षों में व्यापार शेष में घाटा हुआ। सोचनीय बात यह है कि व्यापार शेष में घाटा लगातार बढ़ता गया है। वस्तुतः छठी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी से लेकर उन्नीस सौ चौरासी पचासी की गणना हम करते हैं में देश का औसतन 5985 मिलियन डॉलर वार्षिक घटा हुआ। सातवां योजना में यह घाटा औसतन 5669 मिलियन डॉलर वार्षिक था। उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में उन्नीस सौ नवासी नब्बे की अपेक्षा आयातों में 13.5 प्रतिशत वृद्धि हुई, जबकि निर्यातों में वृद्धि 9.2 प्रतिशत थी। इससे व्यापार घाटा बढ़कर 5932 मिलियन डॉलर हो गया। परंतु सरकार ने उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में आयातों पर कड़े नियंत्रण लगाए, जिससे डॉलर के रूप में आयातों के मूल्य में तेज गिरावट आई और व्यापार शेष में घाटा कम होकर 1546 मिलियन डॉलर रह गया। परंतु आयातों में से इस तेज गिरावट से औद्योगिक गतिविधियों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। औद्योगिक गतिविधियों को प्रोत्साहित करने के लिए सरकार ने उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में आयात उदारीकरण के व्यापक कदम उठाए, जिससे आयात व्यय में तेज वृद्धि हुई और व्यापार शेष में घटा घटा बढ़कर 3345 मिलियन डॉलर हो गया। अगले तीन वर्षों में उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे से उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे के दौरान निर्यात आयात में काफ़ी वृद्धि हुई। यद्यपि आयातों में भी वृद्धि हुई तथा कुल मिलाकर स्थिति में सुधार हुआ। तथा आठवीं योजना में व्यापार शेष में औसत घाटा 3456 मिलियन डॉलर रह गया, जो छठी और सातवीं दोनों योजनाओं की तुलना में कम था।
परंतु नौवीं पंचवर्षीय योजना में स्थिति बिगड़ी और व्यापार शेष में औसत घाटा बढ़कर 8412 बिलियन डॉलर हो गया। इसके अलावा नौवीं योजना में व्यापार में कई उतार चढ़ाव आए। उदाहरण के लिए इस योजना की दो वर्षों 1998 टू 99 तथा 2001 टू 02 में निर्यात समृद्धि दर ऋणात्मक थी, जबकि दो अन्य वर्षों उन्नीस सौ निन्यानवे से 2000 तथा 2000 से 2001 में निर्यात समृद्धि दर काफ़ी अधिक थी। उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार तथा 2000 से 2001 में निर्यातों में होने वाली तेज वृद्धि का कारण एशिया संकट के बाद होने वाला पुनरुत्थान तथा सरकार द्वारा निर्यात निर्यात प्रोत्साहन के लिए उठाए गए कदम थे। योजना का अंतिम वर्ष 2001 से 2002 निर्यात के दृष्टिकोण से खराब था, क्योंकि इस वर्ष इनमें 0.6 प्रतिशत गिरावट आई। इसके प्रमुख कारण थे विश्व मांग में कमी, निर्यात वस्तुओं का उत्पादन बढ़ा पाने की अक्षमता, रुपये के मूल्य में वृद्धि इत्यादि। नवी योजना के सभी वर्षों में केवल उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार को छोड़कर जब आयातित तेल की कीमतों में तेज वृद्धि होने से आयातों में 17.2 प्रतिशत की वृद्धि हुई। आयात अपेक्षाकृत कम रहे, जिसका मुख्य कारण औद्योगिक क्षेत्र का कम विकास था। परंतु दसवीं पंचवर्षीय योजना में विदेशी व्यापार में काफ़ी प्रसार हुआ। इस योजना में निर्यात वृद्धि की दर सतत रूप से 20 प्रतिशत प्रति वर्ष से अधिक रही और 2004-5 में तो यह दर 30830.8 प्रतिशत तक पहुँच गई थी। 2006-7 में निर्यातों में 22.6 प्रतिशत की वृद्धि हुई। इस योजना में निर्यात दुगने में भी अधिक हो गए।
दो हज़ार दो तीन में निर्यात आय 52719 मिलियन डॉलर थी, जो दसवीं योजना के अंतिम वर्ष में 2006 से 7 में 126414 मिलियन डॉलर तक पहुँच गई। इस संतोषजनक उपलब्धि में बाह्य और आंतरिक दोनों कारकों का योगदान है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय समृद्धि तथा पुनरुत्थान के कारण विदेशी व्यापार में वृद्धि हुई, जिसका भारत के विदेशी व्यापार पर भी अनुकूल प्रभाव पड़ा। जहाँ तक घरेलू कारकों का संबंध है, अर्थव्यवस्था को खोलने का तथा निगम क्षेत्र में हो रहे पुनर्गठन का भारतीय उद्योग की प्रतिस्पर्धी क्षमता पर अनुकूल प्रभाव पड़ा। घरेलू उत्पादक अपने निर्यातों पर अधिक ध्यान दे रहे हैं तथा आर्थिक सुधारों के नए वातावरण में निगम क्षेत्र नई विकास रणनीतियाँ अपना रहा है। आयातों में भी दसवीं योजना के दौरान काफ़ी वृद्धि हुई। इसके मुख्य कारण थे आयातित तेल की कीमतों में वृद्धि, आयात शुल्कों में कमी तथा प्रगामी घरेलू अर्थव्यवस्था घरेलू अर्थव्यवस्था जिसके कारण पूंजीगत वस्तुएँ, औद्योगिक कच्चे माल तथा मध्यवर्ती वस्तुओं का आयात में तेज वृद्धि। दसवीं योजना में आयातों में तीन गुना वृद्धि हुई, जो 2002 से 3 में आयात व्यय इकसठ six one four one two million dollar था, जो 2006-7 में बढ़कर one eight five seven four seven million dollar तक पहुँच गया। आयातों में तेज वृद्धि के परिणाम स्वरूप व्यापार शेष में घाटे में तेज वृद्धि हुई। दो हज़ार छः सात में व्यापार शेष में घाटा five nine point three two million dollar हो गया है। ग्यारहवीं योजना के पहले वर्ष 2007-8 में double eight point five two million dollar का भारी व्यापार घाटा हुआ। इसका मुख्य कारण तेल का आयातों में पैंतीस प्रतिशत की तेज वृद्धि थी। दो हज़ार छः सात में तेल का आयात पर व्यय five seven point one four million dollar से बढ़कर दो हज़ार सात आठ में seven nine point six four billion dollar हो गया। वर्ष 2008-9 में विश्वव्यापी मंदी हुई। इसके बावजूद निर्यातों में वन थ्री पॉइंट सिक्स प्रतिशत की वृद्धि हुई, परंतु 2008-9 में व्यापार शेष में 118.4 बिलियन डॉलर का भारी घाटा हुआ। दो सौ ग्यारह बारह में दो हज़ार ग्यारह बारह में व्यापार शेष में घाटा 183.36 बिलियन डॉलर था, जो 2012-13 में 190.34 बिलियन डॉलर के रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया। 2013-14 में स्थिति में सुधार हुआ और व्यापार शेष में घाटा कम होकर 1358 बिलियन डॉलर रह गया। इसके मुख्य कारण थे निर्यातों में कुछ वृद्धि और आयातों में तेज गिरावट। 2014-15 में व्यापार शेष में घाटा थोड़ा बढ़ा बढ़कर 137.7 बिलियन डॉलर हो गया। व्यापार शेष में घाटा कम रहने का मुख्य कारण आयातों में 16.0 प्रतिशत की गिरावट थी, जो तेल के अंतर्राष्ट्रीय कीमतों में 20.2 प्रतिशत की भारी गिरावट के परिणाम स्वरूप हुई। जैसा कि सारणी में स्पष्ट है, बस 2015-16 में निर्यातों में one point one five point five प्रतिशत तथा आयातों में वन फाइव पॉइंट वन प्रतिशत की गिरावट हुई। जहाँ तक निर्यातों का संबंध है, तेल की कीमतों में गिरावट के कारण शोधित पेट्रोलियम पदार्थों से निर्यात आय पिछले वर्षों की तुलना में लगभग आधी रह गई। गैर तेल निर्यातों में 8.5 प्रतिशत गिरावट हुई। इंजीनियरिंग वस्तुओं, इलेक्ट्रॉनिक वस्तुओं तथा जवाहरात व गहनों तथा चमड़ों के निर्यात में निर्यात में मात्रानुसार या मूल्य अनुसार संकुचन हुआ। आयातों में गिरावट का मुख्य कारण तेल आयातों पर खर्चे में भारी कटौती थी। दो हज़ार पंद्रह सोलह में व्यापार शेष में घाटा one one eight point three five billion dollar था, जो 2010-11 के बाद का निम्नतम स्तर था। दो वर्षों में ऋणात्मक वृद्धि दर दिखाने के बाद सोलह सत्रह में सोलह सत्रह में निर्यातों में 5.2 प्रतिशत की धनात्मक वृद्धि दर दर्ज की गई। इसका कारण यह था कि सोलह सत्रह के उत्तरार्ध में निर्यातों में काफ़ी वृद्धि हुई, विशेष रूप से इंजीनियरिंग वस्तुओं, पेट्रोलियम उत्पादों, कच्चा लोहा, सूती धागों, रसायन, मछली उत्पादन, रत्न और आभूषण तथा सिले सिलाए कपड़ों में। जहाँ तक आयातों का संबंध है, उनमें केवल मामूली वृद्धि हुई। इन प्रवृत्तियों का परिणाम यह हुआ कि भारत शेष में घाटा 2015-16 में 118.7 बिलियन डॉलर था, जो सत्रह सोलह सत्रह में कम होकर one A one zero eight point five billion dollar रह गया। छात्रों, ऊपर जो भी तालिका दिखाया गया है, यह इसमें योजना वाइज भारत के विदेशी व्यापार क्या क्या स्थिति रही है उस पर प्रकाश डाला गया है। लेकिन कंक्लूजन के रूप में लास्ट में हम कह सकते हैं कि चौदह पंद्रह तक प्रायः ऋणात्मक की ही स्थिति रही है। थोड़ी बहुत स्थिति जो सुधार हुई है वह सोलह सत्रह के एवरेज कम घाटे की स्थिति आई है, जो हमारे पास जो डाटा अवेलेबल है, जिसका स्रोत government of India economic survey दो हज़ार सत्रह अठारह, दिल्ली दो हज़ार अठारह, volume second, statistical statistical appendix table seven जो उसमें दिया हुआ है, उसी को कोरिलेट करते हुए यह आप लोगों को बताया गया। और आज हम लोग इसी पर फोकस करेंगे और अगले नेक्स्ट क्लास में हम लोग कंपोजिशन ऑफ फॉरेन ट्रेड के बारे में जो आपका सिलेबस में दिया हुआ है उस पर हम लोग प्रकाश डालेंगे। और इसे आप पुनः इस जो भी अभी बताया गया यह सारणी आपका बेस है, इसी सारणी के आधार पर आप स्वयं आप भी इसका आंकलन कर सकते हैं। धन्यवाद।